आज बनाएँगे parwal aaloo ki मसालेदार भुजिया, जो कि बनने में बिल्कुल भी समय नहीं लगेगा और स्वादिष्ट इतना होगा कि बार-बार इस recipe को बनाएँगे। 250 ग्राम परवल लेंगे, एक आलू लेंगे, एक प्याज लेंगे या अपने जरूरत के हिसाब से क्वांटिटी कम ज्यादा कर सकते हैं। अब इसकी कटिंग कर लेंगे। तो कटिंग करने से पहले परवल को अच्छे से धो लेंगे और आलू और प्याज को भी अच्छे से धो लेंगे। परवल की कटिंग इस तरह से करेंगे, एक परवल में चार या छह ही पीस करेंगे और आलू को इस तरह से परवल के हिसाब से ही लंबाई में कट करेंगे और प्याज को स्लाइस में कट कर लेंगे। गैस पे कढ़ाई चढ़ाएँगे, गर्म होने देंगे और उसमें डालेंगे एक चम्मच सरसों का तेल और दो सूखी लाल मिर्च का तड़का लगाएँगे। मिर्ची अच्छे से भून गया है। अब इसमें कटिंग किया हुआ आलू, परवल और प्याज को एक साथ डालेंगे और मीडियम फ्लेम पे उलटते पलटते हुए दो मिनट फ्राई कर लेंगे। तो दो मिनट फ्राई करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं प्याज और परवल जो है हल्का सॉफ्ट हो गया है। अब इसमें मसाला ऐड कर लेंगे। मसाला डालने के पहले फ्लेम को लो कर लेंगे। एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, दो छोटी चम्मच धनिया जीरा काली मिर्च मिक्स पाउडर डालेंगे और तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे। नमक भी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे। दो छोटी चम्मच मैं नमक डाल रही हूँ, आधी छोटी चम्मच मैंने मिर्च पाउडर डाला है और एक कलर के लिए कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और चुटकी भर बेकिंग सोडा डालेंगे। बेकिंग सोडा को खाने का भी सोडा बोलते हैं, तो इसे थोड़ी सी डालेंगे और सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्लेम को लो ही रखेंगे। सबको अच्छे से मिक्स करने के बाद चारों तरफ से सब्जी को इस तरह से इकट्ठा कर लेंगे। अब इकट्ठा करने के बाद इसमें ढक्कन लगाएँगे और ढक के लगभग तीन से चार मिनट लो फ्लेम पे पकाएँगे। लो फ्लेम पे सब्जी पकते हुए चार मिनट हो गया है, खोल लेंगे और खोलने के बाद में इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। बेकिंग सोडा डालने से इसमें जो प्याज डाला हुआ है ना वो बिल्कुल मैश हो जाता है। तो प्याज को एकदम अच्छे से मैश कर लेंगे जिससे कि प्याज मसाले के साथ अच्छे से मिक्स हो जाएगा और जो परवल है और आलू है उस पर एक कोटिंग जैसा इसमें पकड़ लेगा। तो इस तरह से सबको फिर से इकट्ठा करेंगे और ढक्कन लगा के तीन से चार मिनट के लिए लो फ्लेम पे फिर से पकाएँगे। लो फ्लेम पे सब्जी पकते हुए चार मिनट फिर से हो गया है, खोल लेंगे और सब्जी को अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसमें ढक्कन नहीं लगाएँगे क्योंकि ये आलू और जो परवल है ना वो बिल्कुल अच्छे से पक गया है। मैं एक आलू और परवल तोड़ के दिखाती हूँ, देखिए कितना अच्छा से ये पका हुआ है और पलटे से हल्का टच करने से ही टूट रहा है। आलू भी और परवल भी अलग-अलग हो रहा है। तो सब्जी बनके बिल्कुल रेडी है। ऐसे में भी आप बंद कर सकते हैं और सर्व कर सकते हैं, पर इसे थोड़ा और स्वादिष्ट बनाएँगे। मीडियम फ्लेम पे इसे दो से तीन मिनट और इसे फ्राई करेंगे जिससे कि जो मसाला है वो अच्छे से और परवल और आलू में लटपट हो जाए। और लटपट होने के साथ साथ इसमें स्वाद भी थोड़ा और बढ़ जाएगा और कलर भी बहुत अच्छा आएगा। एकदम लगेगा पार्टी स्टाइल भुजिया है। भुजिया बिल्कुल रेडी है सर्व करने के लिए। अब गैस को ऑफ करेंगे और गर्मा गर्म भुजिया को सर्व करेंगे। तो इस तरह से भुजिया बनाएँगे तो समय भी कम लगेगा और इतना स्वादिष्ट बन के तैयार होगा कि जो भी खाएँगे बार बार यही वाली भुजिया की डिमांड करेंगे। और बनाने में भी कितना आसान है, ना ही अलग से आलू फ्राई करना, ना ही परवल फ्राई करना, ना ही मसाले तैयार करने, और सब्जी स्वादिष्ट बन के तैयार हो जाए। तो मेरे तरीके से parwal aaloo ki bhujia बनाइए और हमें बताइए आपको कैसा लगा। मिलते हैं दूसरे वीडियो के साथ में।